Question number 152. The resistance is in the four arm of a visitor network. In cyclic order, visitor network तो दिया है, और resistance कैसे दिये है? Cyclic order में. Cyclic order मतलब क्या? अगर यह मैं cycle बना दू, ring है. 1, 2, 3, 4. ऐसे होंगे न? A, B, C, D. बराबर, cyclic order इसे ही बोलेंगे. तो visitor network में, cyclic order में register connect है. कैसे है? 5-oham, 2-oham, 6-oham, 15-oham. तो हम visitor network बना देते हैं. यहाँ वाला register कितना? 5-oham. यहाँ वाला? 2-oham. यहाँ वाला? यहाँ वाला या यहाँ वाला? राइट वर्ड यह लिफ्ट यह लिफ्ट यह देखो, cyclic order दिया है. इसका मतलब यह वाला होंगा 6-oham और यह वाला होंगा 15-oham. अगर वो cyclic order mention नहीं करता, तो यह 6-oham नहीं होता. यह वाला 6-oham होता. याद इससे पहले हमने question किया है, कहां था बोबा वो? यह? इसे भी 4 resistances थे. हमने circuit कैसे बनाया था? यहाँ पे आया था P, यहाँ पे आया था Q, यहाँ पे आया था R, और यहाँ पे आया था. क्यों आया था ऐसा? क्योंके cyclic order mention नहीं था. और यहाँ पे mention है कि cyclic order के अंदर वो चीज़े अरेंज है, इसका मतलब cyclic order है, तो हमको इसी तरह लेना पड़ेंगा जैसे हमने लिया 5, 2, 6, 15. ठीक है? मुझे नाम बता दो, R1 कौन होगा? और? हाँ, ठीक है. If a current of 2.8 ampere enters the junction of 5 oham and 15 oham, यह 5 oham और 15 oham का junction है. यहाँ पे कितना resistance, यहाँ पे कितना current इंटर किया? 2.8 ampere का current यहाँ से इंटर किया. Then the current through 2 oham register, तो यह 2 oham register मेंसे कितना current flow करेंगा, वो हमको पता करना है. ठीक है? तो, देखो जी, यहाँ पे बीच में तो कोई register है नहीं. बीच में कोई भी register नहीं है. यहाँ से कितना current flow करेंगा मान लेते है i1 यहाँ से कितना flow करेंगा मान लेते है i2 यहाँ से अगर i1 जा रहा है तो यहाँ से भी i1 ही जाएगा यहाँ से i2 जा रहा है तो यहाँ से भी i2 ही जाएगा तो यह दोनों register कैसे हो गए? series में arrange हो गए अगर ये series में है तो उपर का value कितना हो गया? 5 plus 2, 7. और नीचे का value कितना हो गया? 15 plus 6, 15 plus 6, कितना? 21, ये कैसे आया? 15 और 6. और ये कैसे आया? क्योंकि वो series में है. यहां से कितना current flow करेंगा? I1, और यहां से कितना flow करेंगा? हमको पता क्या करना है? 2, वो हम मैं से flow होने वाला current. और वो कितना है? I1 के बराबर. मतलब हमको I1 ही पता करना है. अब यहां पे total current कितना आ रहा है? 2.8 ampere. इसको नाम दे देंगे capital I. अब current divider rule, current divider rule क्या कहता है? I1 का value निकालना है. तो क्या use करो? R2 upon R1 plus R2 times of total current. R2 का value कितना होंगा? इस branch के साथ वाली branch का resistance. कितना है? बताओ. 21. अरे यहां इसका current निकालना है तो इसका resistance आएंगा? समझ रहे नहीं? 21 आ गया. डिवाइड में कौन आएंगा? R1 का value कितना? 7. प्लिस 21. टाइम्स of total current कितना? 2.8. चले solve करें उसको. So, I1 is equal to 21 upon 21 plus 7 कितना होता है? 21 plus 7, 28. तो हम यहां 20 क्लिक लेते हैं. टाइम्स of 2.8. अब क्या होंगा? 28 और 28 कैंसल हो जाएंगा. 2.8, 1s are 2.8. 2.8, 10s are. तो answer आजाएंगा 21 by 10. तो I1 का value आना चाहिए 2.1 ampere. 2.1 ampere हमारा answer होना चाहिए. Option D should be correct here. इस question में अहें क्या है? विस्टर नेटवर्क दिया है? कुछ doubt है? बिल्कुल लेना चाहिए. आपको क्यों लग रहा है ऐसा R3 लेना चाहिए? साइक्लिक ओर्डर है. साइक्लिक ओर्डर के माने क्या होते हैं? A, B, C, D. यह continuous order है? यहाँ उसने कहा है कि चार रेजिस्टर्स है. कैसे कैसे हो? 5, 2, 6 और 15 है ना? ऐसे हैं, चार रेजिस्टर्स. इनको आपको अरेंज करना है. कैसे अरेंज करना है? साइक्लिक ओर्डर में. तो 5 यहाँ आ गया. 2 यहाँ आ गया. यहाँ कौन आना, यहाँ कौन आना. यहाँ आना 6 और यहाँ आना. अब यह हुआ cyclic order. है ना? यही हम बताना चार रहे हैं. कि इस question के अंदर cyclic order दिया है. इस वज़ाँ से हमने ऐसे arrangement लिया. अगर वो एक word निकाल लेता, cyclic. तो हम ऐसा arrangement नहीं बनाते हैं. हम बनाते हैं. 5, 2, 6, 50. क्योंकि विस्टन में resistances ऐसे ही arrange होते हैं. वहाँ एक word आया है cyclic arrangement. उसकी वज़ा से हमने उसको ऐसे goal round में arrange किया है. वालेकुस्लाब. ठीक है? ठीक है, नीचे ही आना चाहिए. देखो, दो condition है. एक विस्टन वाली condition है. विस्टन वाली condition में R1, R2, R3, R4 होना चाहिए. और एक cyclic condition है. cyclic में क्या होना चाहिए? R1, R2, उसके बाद R3 और R4. इस तरह की arrangement पे resistance आना चाहिए. आप जो बोल रहे हैं, वो विस्टन के लिए valid है. यहाँ चारों resistance, cyclic arrangement में है. इसनिए हमको arrangement ऐसा करना पड़ा. R3 ही है, question के अदर. नाम नहीं बदले होनका, लिखने का तरीखा बदले है. और बदने का reason? cyclic word का आना है. एक बार और question को देखते हैं. चार resistance है, 5, 2, 6 और 15. 5, 2, 6 और 15. ऐसा arrangement होगा, ठीक है? नजीर इदर ध्यान दो, please. यह, R1, नजीर, आपका नाम क्या है? जी. नहीं, जैद से पीछे दानिश, दानिश के पीछे. जी. हमाद, मैं बार बर भूल रहा हूँ. यह R1 होंगा, यह R2 होंगा, यह R, given data के सबसे, थर्ड resistance होंगा, यह 4. तो R1, R2, R3, R4 आ गया? अब उसमें बीच में resistance दिया ही नहीं है. तो वीस्टन वाली condition चेक क्यों करना? अब बीच में कुछ सबसे करते थे जब बीच में कुछ resistance होता था? अब बीच में कुछ resistance है ही नहीं, तो current फूल डिबाइट होंगा. so यहां से अगर I1 जा रहा है, तो यहां से भी कितना जाएंगा? तो यहाँ पर एक register आ गया 7 का, एक register आ गया 21 का, हमको पता क्या करना है, current किस में से, 2oham में से, 2oham में से कितना flow हो रहा है, और उतना ही 7oham के अंदर से भी flow हो रहा है, क्योंकि series combination है, तो I1 पता कर लो, कैसे पता करेंगे, current divider rule, current divider rule क्या कहता है, I1 equal to R2 upon R1 plus R2 times of total current, R2 की value कितनी है 21, और नीचे आ जाएंगा 7 plus 21 times of 28, 2.8, यह 28, 2.8, नीचे बचेंगा 10, answer आ जाएंगा 2.1 ampere, ठीक है?